नमस्कार, मैं हूँ कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। स्वागत है आपका इस खास प्रोग्राम में जिसका नाम है सियासी संग्राम। यहाँ हम चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश के बारे में। दरअसल अगर अखिलेश यादव की बात करी जाए तो लगातार इस बात के दावे कर रहे हैं कि लोकसभा चुनाव में बीजेपी का सुपड़ा साफ होगा, लेकिन निकाय चुनाव की अगर बात करी जाए जिनकी तारीखों का ऐलान हो चुका है, चार और ग्यारह मई को मतदान होगा और तेरह मई को चुनाव का परिणाम आ जाएगा। और ये देखना लाजमी होगा कि अखिलेश यादव जो दावे कर रहे हैं उन दावों में वो सफल साबित होंगे या नहीं। अगर योगी सरकार की बात करी जाए तो लगातार बीजेपी की जो गवर्नमेंट है वो दो हज़ार सत्रह में जब यूपी में आई थी उसके बाद से दावा किया जाता है कि ये सुशासन की सरकार है, बुलडोजर वाली सरकार है। और इसको अगर कहा जाए तो दो हज़ार साल बाईस में, दो हज़ार बाईस में एक बार फिर से जनता ने इस पर भरोसा जताया था। अब कहीं ना कहीं चुनाव करीब आ चुके हैं और अब ये देखने वाली बात होगी कि मायावती जो लगातार अगर दलितों की बात करी जाए तो उनके, उनको लेकर ये दावे करते रही कि उत्थान का काम करेगी, लेकिन ऐसा होता हुआ नजर आया या फिर नहीं आया, ये तमाम चीज़ें जो है वो जानने की कोशिश करेंगे और चलेंगे अपने सहयोगियों के पास। तो फिलहाल मेरे साथ मानसी हैं। मानसी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला सवाल यही रहेगा कि जिस तरीके से अखिलेश यादव के तमाम मंत्री हैं वो बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं कि लोकसभा चुनाव में अस्सी सीटों पर जीत हासिल होगी, निकाय चुनाव में भी बीजेपी का सुपड़ा साफ हो जाएगा, आपको लगता है कि क्या ये चीज़ें पॉसिबल हो पाएंगी फिलहाल?
देखिए, अखिलेश यादव ने अकेले लोकसभा चुनाव लड़ने का फैसला तो कर लिया है। यूपी में अस्सी लोकसभा सीटें वो अकेले जीतने वाले हैं, ये ऐलान कर दिया है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मायावती की ज़रूरत उन्हें ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी और मायावती तो कहीं ना कहीं उनका समर्थन करती हुई नजर आ रही हैं, लेकिन अखिलेश यादव मुझे ऐसा लग रहा है मायावती के पक्ष में इस वक्त नजर नहीं आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगे और दलितों को जो साधने की कोशिश, वोट बैंक की करने की कोशिश की जा रही है अखिलेश यादव की तरफ से, मुझे ऐसा लगता है कि वो अकेले नहीं कर, कर पाएंगे, मायावती की ज़रूरत उनको पड़ेगी और मायावती कहीं ना कहीं अखिलेश यादव का समर्थन इस वक्त करती हुई नजर आ रही हैं। और जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने बातें कही हैं, देखिए अगर जिक्र करें मायावती की प्रेस कॉन्फ्रेंस का, उन्होंने जो बातें कही हैं उससे कहीं ना कहीं ये साफ होता हुआ नजर आता है कि अखिलेश यादव का समर्थन वो चाहती हैं कहीं ना कहीं, लेकिन अखिलेश यादव दरकिनार करते हुए नजर आ रहे हैं मायावती को, इसीलिए ये जो आ, मसला है वो गर्माता हुआ नजर आ रहा है। यूपी nikay chunav में अब ज़्यादा समय बचा नहीं है, लेकिन राजनीति जिस तरीके से गर्माती हुई नजर आ रही है, भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से एक अल्टीमेटम देती हुई नजर आ रही है कि वो कहीं ना कहीं जो है अपनी सीटें जीतती हुई नजर आएंगी, पूरा अपना फाइनल वो दे रही है। तो कहीं ना कहीं अखिलेश यादव जो है वो ये बात कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वो अस्सी लोकसभा सीटों पर जो है वो चुनाव जीतेंगे, लेकिन जो वो बात कह रहे हैं मुझे उसमें थोड़ा सा संशय नजर आता है।
बिल्कुल, साल दो हज़ार अगर चौदह की बात करी जाए तो केंद्र में बीजेपी आती है, साल दो हज़ार सत्रह की अगर बात करी जाए तो योगी सरकार आती है उत्तर प्रदेश में। तो इसको लेकर अब ये कहा जा रहा है कि जो अखिलेश यादव हैं वो दावे कर रहे हैं और एम वाई फैक्टर की अगर बात करी जाए तो हमेशा से पार्टी के साथ रहे, लेकिन अब दलित वोट बैंक में भी सेंधमारी की कोशिश वो कर रहे हैं, चाहे वो काशीराम की प्रतिमा का अनावरण हो या फिर और तमाम चीज़ें हों जिनको लेकर आकाश आनंद ने भी हमला किया था। उन्होंने कहा था कि देखिए आप अगर जो प्रतिमा है उसका अनावरण तो कर रहे हैं, लेकिन अगर आप उनके विचारधाराओं पर चलते तो शायद काफ़ी ज़्यादा फायदा हो सकता था। तो आपको क्या लगता है कि मायावती जिस तरीके से पचास प्रतिशत युवाओं को टिकट देने की बात कर रही हैं और भी तमाम तरह के उन्होंने उन्होंने ऐलान किए हैं, क्या आकाश आनंद पर जो कहीं ना कहीं भरोसा मायावती जता रही हैं युवा के तौर पर, क्या ये युवा वाला फैक्टर वाकई में काम आएगा उत्तर प्रदेश में?
देखिए, युवाओं वाला फैक्टर हो सकता है कि काम आए, क्योंकि जिस तरीके से मायावती अभी बात करती हुई नजर आ रही हैं, आपने कहा कि वो समर्थन चाहती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी जो बयानबाजी है वो कहीं ना कहीं ये दर्शाती हुई नजर आती है कि युवाओं की ज़रूरत उनको पड़ेगी और अगर युवाओं को आगे किया जाता है तो ये कहीं ना कहीं यूपी में एक अच्छा साबित हो सकता है, मायावती के लिए अच्छा फैक्टर साबित हो सकता है। तो ये कोशिश मायावती की तरफ से जो की जा रही है, मुझे लगता है कि अच्छी साबित होगी।
बिल्कुल, मायावती की अगर बात करी जाए तो ये तमाम कोशिशों में कहीं ना कहीं वो सफल साबित हो सकती हैं। एक लास्ट सवाल और रहेगा कि ओपी राजभर की अगर बात करी जाए तो तमाम तरह की बयानबाजी करते रहते हैं और फिलहाल वो किसी भी दल के संग जो है वो गठबंधन की बात नहीं कर रहे, लेकिन मायावती की हर बार बात करते हैं। क्या मायावती आने वाले वक्त में अगर यहाँ पर चुनाव में एक बड़ी जीत हासिल नहीं कर पाती, निकाय चुनाव या लोकसभा चुनाव में, तो ऐसा देखने को मिल सकता है कि बीजेपी कोई उन्हें बड़ी जिम्मेदारी सौंप दे, क्योंकि आय से अधिक संपत्ति का मामला उनके ऊपर है और तमाम मामले हैं और इन्हीं की वजह से मायावती फिलहाल चुप नजर आती हैं।
मायावती फिलहाल इसलिए चुप नजर आ रही, जैसा आपने कहा कि आय से ज़्यादा संपत्ति का मामला उन पर अभी चल रहा है और ईडी सीबीआई का जिस तरीके से इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी करती हुई नजर आ रही है, वो कहीं ना कहीं तमाम विपक्षी पार्टियों को डर है कि उनके खिलाफ भी ये आवाज़ ना उठ जाए और उनके खिलाफ भी जो केस है वो है वो ना हो जाए, तो कहीं ना कहीं इसलिए चुप्पी साधती हुई मायावती इस वक्त नजर आ रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी उनको और ध्यान देने की ज़रूरत है इस मसले पर।
बिल्कुल, मायावती को ये डर है कि कहीं ना कहीं उनके खिलाफ भी अगर ईडी और सीबीआई का शिकंजा कसता है तो मुश्किलों का सामना उन्हें करना पड़ सकता है। फिलहाल हम चलेंगे और सहयोगियों के पास। आसिफ सर हमारे साथ। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया।
एक ही सवाल रहेगा कि nikay chunav जो अब होने जा रहा है, आपको क्या लगता है कि ये चुनाव बीजेपी वर्सेस किसके बीच है?
बिल्कुल देखिए, इसमें कोई शक नहीं है, विधानसभा चुनाव में भी बीजेपी वर्सेस समाजवादी पार्टी थी और इस चुनाव में भी बीजेपी वर्सेस समाजवादी पार्टी होगी। इस बीच में कांग्रेस भी आई, बीएसपी भी आई और आम आदमी पार्टी भी आई, लेकिन ये लोग एक दूसरे का सिर्फ वोट काटने का काम करेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिशन जो है कांटे की, वो सिर्फ और सिर्फ समाजवादी पार्टी यानी अखिलेश और योगी के बीच में।
बिल्कुल, अखिलेश की बात चली है, वो लगातार दावा कर रहे हैं, उनके तमाम मंत्रीगण दावा कर रहे हैं कि हमारी बड़ी जीत हासिल होगी। क्या ये जीत हासिल हो पाएगी, क्योंकि बीजेपी ने ज़्यादा मुद्दे छोड़े नहीं हैं और जो मुद्दे हैं उन पर समाजवादी पार्टी ढंग से लड़ नहीं पा रही, आपको लगता है?
बिल्कुल देखिए, ये दावे करना ठीक है, सियासी तौर पे वो ठीक है, आपने अपने हर पार्टी करती है, लेकिन एकदम जीत ही जाएंगे ये इतना भी सही नहीं है। मुझे लगता है कि कांटे की टक्कर होगी, क्योंकि मैनपुरी और खतौली रामपुर में जिस तरह से चुनाव हुए, बीजेपी की वहाँ हार हुई, तो मुझे लगता है कि देखिए बीजेपी का विधानसभा चुनाव लोकसभा चुनाव में काफ़ी पकड़ है, मजबूत है, लेकिन अगर क्षेत्रीय एमएलसी चुनाव और nikay chunav जैसे बात करें तो वहाँ पर थोड़ा कमजोर होती है, इसलिए जेपी नड्डा जी भी लखनऊ आए थे। मुझे लगता है कि एक तरफा तो नहीं, लेकिन कांटे की टक्कर देखने को जरूर मिलेगा।
बिल्कुल, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। कांटे की टक्कर यहाँ पर देखने को मिलेगी और हमारे संग अबरार हैं जिनसे हम कुछ और सवाल जानने की कोशिश करेंगे। अबरार, अगर बात करी जाए उत्तर प्रदेश की तो तीन पॉलिटिकल पार्टियां जिनके बीच में लड़ाई है, मायावती हैं, अखिलेश हैं और सीएम योगी हैं।
तो अब क्या माना जाए कि जो क्षेत्रीय मुद्दे हैं उनमें जो सर्वे आए थे या फिर हम पिछले चुनाव को भी देखें तो वहां पर समाजवादी पार्टी से बेहतर प्रदर्शन कांग्रेस और मायावती का था, तो क्या कांग्रेस इसमें कुछ बड़ा खेला कर सकती है?
देखिए, कांग्रेस पार्टी उत्तर प्रदेश में इस वक्त अगर देखा जाए तो सिमटती चली जा रही है। हालांकि प्रियंका गांधी ने एक बड़ा प्रयास किया था उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी को फिर से एक बार जीवित करने के लिए, लेकिन उसके बावजूद भी जो नतीजे रहे थे वो ज़्यादा जो है उनके जो है पक्ष में नहीं रहे थे। और अभी अगर देखा जाए तो फिर से एक बार चुनावी माहौल उत्तर प्रदेश में बनने लगा है। नगर निकाय चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद से ही तमाम सियासी दल जो अपने पक्ष में तमाम तरीके की बातें रखनी शुरू कर दी है। तो जाहिर सी बात है कि अब फिर से एक बार जो है अखिलेश यादव और जो है यहाँ पर बात करें बीएसपी के बीच, कांग्रेस पार्टी के बीच वोटों का जो बिखराव है वो फिर से एक बार होगा और हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी को इसका सीधे तौर पर फ़ायदा पहुंच सकता है, क्योंकि तीनों ही पार्टियां अलग-अलग इस बार चुनाव में उतर रही है। तो जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं वोटों के बिखराव के तौर पर बीजेपी फ़ायदा उठा ले जाएगी।
बिल्कुल, एक अंतिम सवाल और रहेगा, ओबीसी आरक्षण को लेकर जिस तरीके से राजनीति की जा रही है, इसका फायदा मिलेगा क्योंकि कोर्ट ने भी कह दिया कि 20 से 27 फीसदी के बीच आरक्षण देना है।
बिल्कुल, ओबीसी आरक्षण वाले मुद्दे पर पहले हाईकोर्ट के उस बड़े फैसले के बाद अखिलेश यादव ने ज़बरदस्त तरीके से सवाल दागे थे और अभी भी अखिलेश यादव के तेवर बिल्कुल उसी तरीके के हैं। तो जाहिर सी बात है कि ओबीसी आरक्षण के मुद्दे पर अखिलेश यादव इसलिए भी ज़्यादा बढ़ चढ़ करके अपनी बातों को रख रहे हैं क्योंकि एक वोट बैंक है उनका ओबीसी समाज में और इस वजह से लगातार वो अपने उस वोट बैंक को सुरक्षित रखना चाहते हैं।
बिल्कुल, शुक्रिया अबरार इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। तो फिलहाल अगर देखा जाए तो यूपी में nikay chunav का ऐलान हो चुका है, तारीखों का ऐलान हो चुका है और कहीं ना कहीं अब ये देखने वाली बात होगी कि कौन सी पार्टी जनता को लुभाने में कामयाब होगी, क्योंकि ओबीसी आरक्षण की अगर बात करी जाए तो हाई कोर्ट ने कहा था कि बिना आरक्षण के चुनाव कराए जाएं, लेकिन योगी सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुंचती है और सुप्रीम कोर्ट इसको हरी झंडी देता हुआ नजर आता है। अब आपको क्या लगता है कि nikay chunav में किसको एक बड़ी जीत हासिल होगी, कमेंट करके जरूर बताएगा। फिलहाल सियासी संग्राम में इतना ही, नमस्कार।